आप लोग आ गए अरे इतना टेस्टी साग बना है बहुत ही बढ़िया यह सरसों का साग सबको भुला देता है हेलो नमस्ते मैं हूं रस्मी रस्मी की फैमिली किचिन में आपका श्वागत है तो फ्रेंट्स आज मैं सरसों का साग बनाना बताऊंगी आपको step by step तो वीडियो को आप पूरा देखना और बड़ा आशान है इसको बनाना तो मैं आपको एकदम easy तरीका बताऊंगी तो वीडियो को आपको पूरा देखना है और चैनल को जरूर subscribe कर लेना लाइक कर लेना वीडियो को चलिए बनाते हैं तो यहां पर मैंने देखी सारी जो सरसों का साग ब लिया देखी इस तरीके से market में बहुत बड़िया साग आता है और एकदम ताजा है और यह गड़ी ले और यहां मैंने बत्वा लिया है बत्वा भी एड़ करते हैं इसमें और बत्वा कि गड़ी पतली है विल्कुल थोड़ा डालना है और यह गड़ी लिया है पालक तो प बढ़ी बड़ी है उसको फिर से ऐसे कटकर देंगे और जो भी इसे में घ साफ ऐसे टीज सी सब्सक्राइब बढ़ी बढ़ी साफ अलग कर ले रही है तो आपको पत्टी ने Wam मतलब जो मुलाइम थोड़ी यह हो ना थोड़ी उपर से ले सकते इस तरीके से आपको साप कर लेना है तो फ्रेंड्स किसको सरसो का साख खाना पसंद एक कॉमेंट करकर जरूर बताना सारा देखिए साख साप कर लिया है अब सब को आपको इकटा धूलना है चार से पांच बार बहुत अच्छे से धूलना है जैसे मिट्टी वगएर ही सारी निकल जाए तो मैंने टैप की नीचे बड़ी असे धूली आया देखिए और इसे धुलने के बाद किसी जाली वाली टोकरी में आपको निकाल देना थोड़ा पानी इसका निचुड़ जाए अब क्या करना है इसको कट करना है यहाँ पे आता है कि इसको कट कैसे करे किसी को कट करना आता है हसिया से काटता है कोई चाकू से काटता है कोई चौपर वो तो देखिए मैं इस तरीके से कट कर ले रही हूं बढ़ी आशानी से कट हो रहा है आप जिस तरीके से सब्जियां काटते हैं मैथी पालक उसी तरीके से काट सकते हैं और या फिर आप हसिया से काट सकते हैं देखिए इस तरीके से मैंने काट लिया फिर छोटा-छोटा कर दी इस तरीके से देखिए ना बड़ा बड़ा कट जाता है फिर छोटा कर दीजिए और बस इसी तरीके से आपको पूरा साग जो है ना वो कट कर लेना है पूरा साग देखी मैंने काट लिया इसी में बथुआ पालक सभी चीज कट कर ली है तो चलिए बनाते हैं बड़ी आसा य मिर्च को आपको जादा लेनी है तो मैंने यह पर लगबग 15 मिर्च ले ली है चट पटा साग बनाएंगे एक अद्रक का तुकड़ा ले लिया है और इसमें डालेंगे दसवारे कली यह लहशुन की तो लहशुन जरूर डालें अब बस सभी को बढ़िया से पीस लेना है त इसे तो भगोना बड़ा है अगर आपका छोटा है तो डाल रहें उसको थोड़ा बैठ जाने दीजिए उसके बाद फिर से उसमें डाल दीजिए साग तो बड़ा बगोना है कोई दिक्कत नहीं है आप एकटा भी डाल सकते हैं बस इस तरीके से चला देना है तो यहां पर यह ध्यान रखना है साग को पकने में थोड़ा टाइम लगता है ताजा साग है तो जल्दी पक जाता है मैंने उपर से इसमें धनिया एड कर दिया है जिससे बड़ा मतला फ्लेवर बढ़िया आता है अब यह देखिए पीस के रखिए ना हरी मिर्च अधरक लेशन आप इन तो देखिए मैंने बीच बीच में चला दिया है इस तरीके से मैं पकने देती हूं इसको 15-20 मिनट बाद मिलते हैं तो यहां 10-15 मिनट हो चुके हैं तो मैं देखिए साग को घौट दे रही हूं तो बस यही याद रखा जाता है जब भी हम साग बनाते हैं घौटना बहुत जाता है तो देखिए बढ़िया से देखिए कितना हरा भरा एकदम साग है तो मैं दिखा रही हूं देखिए बस आपको यही प्रोसेस करनी होती है घौटना है थोड़ा पकाना है अम मैं इसमें डालूंगी स्वाद अनुशार नमक तो इतना नमक एकदम परफेक्ट है तो बढ़िया से मिक्स कर देना हर फिर से 15-20 मिनट पकाना है तो फिर से इसको देख लेते हैं और बढ़िया से घौट देना है तो बीच भीच में कर तरीज तो आप बाजरे की रोटी बना सकते हैं बढ़िया से ऑफ्रे रहां पानी झानی हैं पानी लगता है दिख्निआ दिया यह एक्सकिल रीचर लगता है तो इसी पानी और लगता है तो यहाँ पानी निकाल लिया है बस धकेंगे जब तक पकने देंगे और तब तक लगाते हैं अलहन तो मैंने यहाँ पर बाजरे का आटा ले लिया फ्रेंट्स दो से तीन चम्मच है दो चम्मच इसमें डालेंगे बेशन आप मक्के का आटा अगर आपके पास है तो बहुत जो अलहन लगा सकते हैं बहुत भड़िया साग बन जाएगा और अब हमें देखिए जो थोड़ा थोड़ा आटा डालकर बढ़िया से इसको फेट लेना चिससे लंप्र गुटलिया एक भी ना हो देखिए बढ़िया बनकर तयार है अलहन अब इस देखिए जू गोल बनाय अलहन बनाया है इसको इसमें डालेंगे और बढ़िया से मिक्स कर देंगे और बढ़िया से साग को घोटना है तो देखिए कितना बढ़िया कलर आया एक दम हरा वरा सरसों का साग और सारा मिक्स कर देंगे बढ़िया से और देखिए यह सब मिक्स करने के बाद 5-6 मिनट और इसको पकाना है जिससे यह अलहन लगाया है ना यह जो आटा है वो अच्छे से पक जाए तो देखिए मैंने दो से तीन मिनट जब यह देखिए फदकता है ना एकदम देखिए खौलता है तो तो गैस को आप मीडियम टू लो रखेंगे जिससे उपर को न आए उगदम छीटे पड़ते हैं पूरी गैस बर तो देखिए मैंने यहाँ पर पका लिया है पास से चै मिनट बढ़िया से उसके बाद आपको जादा नहीं पकाना होता है बस देखिए बनकर तयार अम मैं तड़का लगा दे सरसो का तेल गरम कर लिया अच्छे से और ठेर सारा डालेंगे इसमें लहसुन तो खूब सार लहसुन डालते हैं और आप टमाडर भी डाल सकते हैं तो मैं ढहीया रही तो हीट सही से डालेंगे उपर से कटी हुई हरी मिर्च गुल् less एक बहुत ही बढ़िया एकदम तड़का बनकर हो जाता है तैयार तो इस तरीके से सर्षों का साख फ्रेंट्स जरूर एक बार बनाना और यह उपर से तड़का वाँ चार चांध लगा देता है और बहुत ही बढ़िया मक्के की रोटी और सर्षो का साख लेकिन यूपी में सरसो का साग बनकर है। टयार एक बार प्रेंट जरूर बनाना बिल्कुल मुश्किल नहीं हैं और पॉर्फेक्ट तरीका बताया है, प्र्फेक्ट पानी डाला है, तो बढ़िया से बन गया है, साग किटना बढ़िया। बहुत ही टेश्टी बढ़ा था friends एक बार इस तरीके से जरूर बनाना पसंद आया हो मेरी तरीके से सरसों का साग तो एक like जरू कर ले लेना comment करकर बताना किस-किस को साग खाना पसंद है एक comment करकर जरूर बताना तो मैंने देखी दूसरे बरतने में transfer कर दिया था और मैंने इ ओपी में बाजरेगी रोटी खाई जाती है साग के साथ तो मैंने बनाई बाजरेगी रोटी विलकुल आसान तरीके से आप देख सकते हैं चैनल पर जिसे बेलन चलाना भी नहीं आता बो भी बना लेगा तो रैस्पी चैनल पर है जरूर देखें डिस्क्रिशन बोक्स में है लिंक तो आप जरूर देख सकते हैं आप भी खाएं यह देखिए सरसो का साग तो बहुत ही बढ़िया साग बना है मेरा तो फैवरेट है मेरे से तो नहीं रुका जा रहा मैं तो चली खाने फिर मिलते हैं नहीं वीडियो के साथ